ओम शांति। आप सबको स्वागत आपके अड़तीसवें दिन के आज वरदान पर। तो आज का जो वरदान है वो हमें बताता है कि हम किस तरीके से परमात्मा के साथ में मिल करके एक मास्टर रचयिता, एक क्रिएटर बन जाएं। अगर आपको महसूस होता है कि सारी दुनिया अगर दुख में है तो आपको ये भी महसूस होता होगा कि क्या मेरे अंदर उतनी शक्ति है कि मैं औरों की मदद कर पाऊँ, औरों की सेवा कर पाऊँ। तो परमात्मा ये कहते हैं कि हम सर्व आत्माओं के अंदर कुछ ना कुछ गुण परमात्मा ने भरे हुए हैं। हो सकता है कि हम वो भूल गए हों वो सारे गुण, हो सकता है वो सारी शक्तियां भूल गए हों। तो इसी कारण तो परमात्मा कहते हैं कि आप आओ, आप मेडिटेशन करो, आप ज्ञान लो, आप सत्य ज्ञान लो, ताकि सत्यता से आपके अंदर शक्ति आए, आपके अंदर गुण आए और आप चारों तरफ, चारों ओर की आत्माओं की आप मदद कर पाओ। अब आप बोलोगे मैं चारों ओर की आत्माओं की कैसे मदद करूं, मैं बैठे बैठे घर पे, तो वो भी पॉसिबल है। तो परमात्मा हमें एक ऐसी शक्ति देते हैं जिससे कि हम टेलीपैथी के द्वारा, या आप कहें कि दूरा देश, हम अपने सारे संकल्पों को चारों तरफ फैला सकते हैं। अब सारी दुनिया फैला रही है वो सब कुछ, लेकिन किसी के अंदर लोभ है, किसी के अंदर अहंकार है, किसी के अंदर ईर्ष्या है, तो वो है सब कुछ अंधकार के वाइब्रेशन। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि आओ चलो हम मेडिटेट करें और पवित्र वाइब्रेशन चारों तरफ फैलाएं। उसको कैसे करते हैं, आइए सुनते हैं परमात्मा से आज। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, दिव्य बुद्धि के विमान द्वारा विश्व की देख रेख करने वाले मास्टर रचयिता भवा। बुद्धि कैसी होनी चाहिए इसके लिए? दिव्य बुद्धि। दिव्य जो शब्द वो आ रहा है देवता, देवता मतलब दिव्य गुण, मींस डिवाइन क्वालिटीज। अगर आप देखें तो आपके पास में लिंक भी दिया हुआ है इस वीडियो में, जिसमें दिव्य गुणों का चार्ट है सारा। कौन से गुण होते हैं जो दिव्य गुण होते हैं? उनके बिना आप किसी की सेवा नहीं कर सकते, आप स्वयं की भी नहीं कर सकते, आप औरों की तो भूल ही जाएं। तो परमात्मा कहते हैं कि दिव्य बुद्धि के विमान द्वारा विश्व की देखरेख करने वाले मास्टर रचयिता भवा। मास्टर मीन्स बच्चा। तो जिसकी बुद्धि जितनी दिव्य है, अब आपकी प्रकाश, आपकी लाइट, आपकी जो टॉर्च लाइट जितनी स्ट्रांग है उतनी दूर तक उसकी लाइट जाती है। उसी तरीके से आप आत्मा, हम आत्माओं की जो शक्ति मेडिटेशन से जितनी वो ब्राइट बनती जाती है, पवित्र बनती जाती है, उतनी ही वो शक्ति बढ़ती जाती है। जिसकी बुद्धि जितनी दिव्य है, दिव्यता के आधार पर उतनी स्पीड तेज है। तो दिव्य बुद्धि के विमान द्वारा, दिव्य बुद्धि के विमान द्वारा एक सेकंड में स्पष्ट रूप से, कितने टाइम में? एक सेकंड भी नहीं लगता है। तो जो थॉट्स बिल्कुल प्योर होते हैं उनकी स्पीड बहुत फास्ट होती है, वो दूर दूर तक जाकर के सेवा कर सकते हैं। किसी को आप महसूस करा सकते हो कि भगवान है, किसी को आप महसूस करा सकते हो कि उनके सारे दुख मिटने वाले हैं, किन्हीं को आप महसूस करा सकते हो कि आपको जाकर के ये मेडिटेशन सीखनी है, चाहे वो जितना दूर बैठा हो, वो वो 2000 किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन उसको महसूस होगा कि मुझे जाना है कहीं, मेडिटेशन सीखनी है, मुझे मुझे जा कर के कहीं देखना है, कहाँ से मेडिटेशन सीखूं, और वो आपके कारण ही वो राइट जगह पर पहुंच जाएगा। ब्रह्मा कुमारी में पहुंच करके फ्री मेडिटेशन सीख पाएगा, चाहे वो किसी भी देश में बैठा हो। तो आप किसी का भी कल्याण आप बैठे बैठे कर सकते हैं। परमात्मा कहते हैं तो दिव्य बुद्धि के विमान द्वारा एक सेकंड में स्पष्ट रूप से विश्व परिक्रमा कर। तो आप कैसे परिक्रमा कर सकते हैं? आप जानते होंगे कि आपका एक ये फिजिकल बॉडी है, स्थूल शरीर है, फिर आपका एक होता है ऑरा का शरीर, जिसको कहते हैं आपका ऊर्जा का शरीर, और एक ऊर्जा होगी आत्मा। तो ऊर्जा का जो शरीर है, जो पुराने योगी लोग होते थे, वो अपने ऊर्जा के शरीर के द्वारा सेवाएं करते थे। वो किसी के भी स्वप्न में आकर के उनको दुआएं, उनको शक्तियां प्रदान कर सकते थे। तो क्या आप नहीं कर सकते? लेकिन उसके लिए आपका जो सूक्ष्म शरीर है वो बहुत पवित्र होना चाहिए। इसलिए ब्रह्मा कुमारीज में हम जब हम सेवा करते हैं तो हम एक फरिश्ता स्वरूप बन करके सेवा करते हैं। अब फरिश्ता जो होता है वो मांस मछली तो खा नहीं सकता, राइट? उसी तरीके से उसकी जो ऑरा होता है, उसकी जो ऊर्जा होती है वो नेगेटिव हो नहीं सकती, अपवित्र नहीं हो सकती। तो मांस मछली खाने वाले जो होते हैं उनकी अपवित्र हो जाती है ऊर्जा, तो वो किसी की सेवा नहीं कर सकते, ना अपनी कर सकते हैं ना औरों की कर सकते हैं, वो भोगी बन जाते हैं। परमात्मा कहते हैं कि बुद्धि के विमान द्वारा, बुद्धि तभी भाग सकती है चारों तरफ जब आपकी संकल्प शक्ति दिव्य हो। एक सेकंड में सृष्टि रूप से, स्पष्ट रूप से विश्व परिक्रमा कर सर्व आत्माओं की देख रेख करो। तो इतना बड़ा परमात्मा ने काम दिया हुआ है, इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है। उन्हें संतुष्ट करो। तो कैसे करें? मेडिटेशन में बैठें, सीखें और अपने आप को पवित्र बनाते जाएं और एक एक ऐसी स्टेज पे पहुंच जाएं कुछ महीनों कुछ वर्षों बाद, जहां पर आप सारी आत्माओं की आप सेवा वहीं बैठे बैठे कर सकते हो। आपको स्वप्न में उनकी आवाज़ें आएंगी, उनकी पुकार आएगी, उनकी दुख की आपको, उनकी जितनी भी उनकी वाइब्रेशंस हैं, अपवित्र वाइब्रेशंस आपको महसूस होंगी और वहीं से आप प्रकाश फैलाना शुरू करेंगे। आप दिव्य प्रकाश मेडिटेशन के द्वारा करेंगे एंड उनकी आप सेवा कर पाएंगे। जितना आप चक्रवर्ती बनकर चक्र लगाएंगे मेडिटेशन में, उतना चारों ओर का आवाज निकलेगा कि हम लोगों ने ज्योति देखी।
होता ना किसी किसी को साक्षात्कार होता है। देखा जाए तो कुछ लोग बोलते हैं कि हमने एलियन शिप देखी, ये राज यहाँ पर है, तो वो एलियन शिप नहीं है, वो जो प्रकाश, सफ़ेद प्रकाश, उजाला प्रकाश दिखा उनको, वो वही फरिश्ता स्वरूप आत्मा है जो चारों तरफ घूम घूम करके सेवाएं कर रही हैं। वो ऐसे शरीर से अलग हो जाती हैं कुछ सेकंड के लिए और चारों तरफ चक्कर लगा करके प्रकाश देती हैं। और जिन्होंने उनको देखा है उस फरिश्ता स्वरूप में, ये प्रकाश देखा है, उस समय वो बिल्कुल शरीर से अलग महसूस करते हैं, बॉडी लेस कहते हैं जिसको, अशरीरी कहते हैं, वैसी अनुभूति होती है उनको। अगर आप देखें जाकर के आपको पता चलेगा, उनको बिल्कुल महसूस हुआ जैसे उनका शरीर ही नहीं है। और फिर किसी ने उनको बुलाया ऊपर और उनका ऑपरेशन किया, किसका? आत्मा के दुखों का ऑपरेशन। ये कोई मजाक नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। तो परमात्मा का प्रकाश जो होता है चारों तरफ निमित्त आत्माओं, इंस्ट्रूमेंट आत्मा के द्वारा फैलता है, जिनके द्वारा परमात्मा सेवा करा रहे हैं। तो चारों ओर का आवाज निकलेगा कि हम लोगों ने ज्योति देखी, चलते हुए फरिश्ते देखे। इसके लिए स्वयं कल्याणी के साथ, स्व का कल्याण के साथ विश्व कल्याणी मास्टर रचता बनो। स्व का कल्याण तो करना है, मेडिटेशन करके अपने मन को तो शांत करना ही करना है। जब अपने आप को भरपूर कर लिया तो फिर औरों को भी भरपूर करना जरूरी हो गया। तो उसके लिए परमात्मा कहते हैं स्व को पहले स्टेबल करो, फिर जाकर के औरों का भी कल्याण करो। लेकिन सोचो तो सही कि औरों को कल्याण करना है, सिर्फ अपना ही करते रहे, अपना ही खाना खाते रह गए और अपने भाई बहनों को खाना नहीं दिया तो फिर उनको भूखा रखना, तो अपने पिता जो होते हैं वो भी खुश नहीं होंगे। इसीलिए परमान परम पिता परमात्मा कहते हैं कि औरों की जब सेवा करते हो तो मैं भी खुश तुमसे होता हूँ और तुम्हें मैं और वरदान देता हूँ। तो इसी के साथ में ओम शांति।